Hello everyone, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing good. Welcome to the platform. So guys, एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है, एक गुड न्यूज़ है आप सब के लिए, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख स्टूडेंट्स के लिए जो बाहर पढ़ना चाहते हैं, जम्मू एंड कश्मीर से बाहर कॉलेजेस में स्कॉलरशिप पे। तो 21 और 20 जो 21-22 सेशन है उसकी एप्लीकेशंस आउट हो गई हैं। 6 तारीख से आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस इसका शुरू हो जाएगा। तो आज का वीडियो जो रहेगा वो बेसिकली इस पे रहेगा कि ये स्कॉलरशिप है क्या, इसमें आपको कितना स्कॉलरशिप मिलता है, क्या क्या चीज़ें इसमें कवर होती हैं, स्कॉलरशिप का अमाउंट कितना है, स्कॉलरशिप्स टोटल कितनी है, कोर्सेज इसमें कौन कौन से हैं, डॉक्यूमेंट्स कौन से रिक्वायर्ड हैं, अप्लाई कहाँ से करना है, कैसे अप्लाई करना है। बेसिकली ये वीडियो उन सब के लिए है जो इस स्कॉलरशिप के बारे में या तो जानते नहीं हैं या तो बहुत कम जानते हैं। तो आज उन सब के लिए ये इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ, सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं कि ये स्कॉलरशिप क्या है। आपकी मोटिवेशन के लिए आप बाहर जा सकते हैं, फ्री में आप बाहर किसी भी कॉलेज में पढ़ सकते हैं। 5000 स्कॉलरशिप्स इस स्कीम के अंडर आती हैं। सो अप्लाई कीजिए। बहुत सारे प्रोफेशनल जनरल लेवल कोर्सेज होते हैं, टेक्निकल कोर्सेज होते हैं, नॉन टेक्निकल कोर्सेज इसमें अवेलेबल हैं, मैनेजमेंट कोर्सेज हैं। सो सारी डिटेल्स एक एक करके आपके साथ शेयर करने वाला हूं इस वीडियो में। और एप्लीकेशन जैसे मैंने बताया आपको 6 तारीख से एप्लीकेशन प्रोसेस इसका ओपन हो जाएगा। जैसे ही एप्लीकेशन प्रोसेस ओपन हो जाएगा उसी टाइम आपके साथ शेयर करूंगा वो डिटेल्स भी कि कैसे आपको 21 और 22 सेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करनी है। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें आप, ताकि आप तक ये नोटिफिकेशन पहुंचे। बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको जो है टाइम पे मिल जाएगी। लास्ट डेट से पहले ही आपको अप्लाई करना है और लास्ट डेट से पहले आपको सारी चीज़ें ख़त्म करनी है। अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार कीजिए, जो भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं। तो इंशाल्लाह आप सबका जो भी है एडमिशन, आप बाहर अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं और जिसमें आपको गवर्नमेंट स्पॉन्सर करेगी। तो चलिए वीडियो ही शुरू करते हैं, डायरेक्ट नोटिफिकेशन पे चलते हैं। ये ठीक है, PMSSS scholarship के बारे में जान लेते हैं। अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि वो भी आपके साथ बाहर जा सकें, जम्मू एंड कश्मीर के बाहर अच्छे कॉलेज में उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी पढ़ने के लिए। तो ये है बेसिकली 21 का। इसमें मुझे आपको कुछ ज़्यादा 21 का मैं यहाँ पे।
आपके साथ शेयर जाएगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये है बेसिकली इसका बैकग्राउंड, पूरी डिटेल्स 21 और 22 सेशन के लिए। आपको ये नोटिफिकेशन यहाँ पे पहली बार मिलेगा इस चैनल पे, सो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा आप। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं ये 21-22 के लिए ही है। ठीक है, special scholarship scheme students for the students of Union Territories of Jammu and Kashmir and Ladakh during the academic session 21-22। ठीक है, तो कोई फेक चीज़ नहीं है, बिल्कुल ये नई नोटिफिकेशन आई है, आप इसको ऑनलाइन खुद भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बैकग्राउंड इसका क्या है कि 2010 में ये जो है एक कमेटी बनाई गई थी, तो उसने रिकमेंड किया था कि जम्मू एंड कश्मीर स्टूडेंट्स के लिए और लद्दाख के स्टूडेंट्स को बाहर जो है स्कॉलरशिप्स देनी चाहिए ताकि वो बाहर के कॉलेजेस में पढ़ सकते हैं। तो यही इसका बैकग्राउंड है, यही इसका ऑब्जेक्टिव्स हैं। ठीक है, ऑब्जेक्टिव बेसिकली ये है कि जो आपका ट्यूशन फ़ीस इसमें रहता है और जो एडमिशन फ़ीस रहती है या ट्यूशन फ़ीस रहती है वो डायरेक्ट इंस्टीट्यूशन के अकाउंट में चले जाती हैं, और जो बाकी सारी डिटेल्स हैं स्कॉलरशिप आपको जो मिलती हैं जैसे मेंटेनेंस अलाउंसेस, ठीक है, mess fees, hostel charges, cost of books और अदर कोई चार्जेस होते हैं वो आपके अकाउंट में आपको आ जाएंगे पैसे। ठीक है, तो यहाँ पे स्कोप क्या है, जैसे आप देख रहे हैं मैंने पहले भी शेयर किया है, ये 5000 स्कॉलरशिप्स इसमें दी गई हैं, 5000 एप्लीकेंट्स को सिलेक्ट किया जाएगा इस स्कॉलरशिप में ऑन the basis of जो आपका 12th है, यानी आप अगर आप 12th आपने डिप्लोमा किया होगा तो आपका स्कोर क्या, उस बेसिस पे आपका मेरिट बेसिस पे ये स्कॉलरशिप रहेगी। ठीक है, तो out of 2070 scholarships are general category. ठीक है, फिर आपको ये भी बता दूं कि इसमें जो स्कॉलरशिप्स आती हैं वो रिजर्वेशन बेस पे होती है जनरल कैटेगरी के, या आपकी RBA पे, RB की अलग 10% रिजर्व्ड हैं। ठीक है, EWS की है, SC ST की है, तो ये सारी चीज़ें इसमें दी गई है। अब कोर्सेज कौन कौन से, रेट ऑफ स्कॉलरशिप भी यहाँ पे दिया गया है अकॉर्डिंग टू the courses. तो यहाँ पे जैसे आप स्ट्रीम देख रहे हैं जनरल स्ट्रीम, तो इसमें 2000 total number of scholarship, 2070 scholarships है, और अमाउंट एकेडमिक जो फ़ी इसमें रहेगी वो है 30,000 रुपये। ठीक है, और मेंटेनेंस चार्जेस जो अप टू 1 लाख रुपीज़ तक रहेगा मैक्सिमम। और फिर प्रोफेशनल कोर्सेज की बात आई, जैसे इंजीनियरिंग है, नर्सिंग है, बी फार्म, फार्मेसी है, तो इसमें 2830 स्कॉलरशिप्स होगी। इसका जो एकेडमिक फ़ी है वो 1.25 लाख रहेगा, और इसमें भी जो है मेंटेनेंस चार्जेस 1 लाख मैक्सिमम रहेगा। नेक्स्ट है मेडिकल में, जैसे MBBS, BDS ये रिसेंटली ही इसमें इंक्लूड किए गए हैं ये डिग्रीज, तो इसमें 100 डिग्री स्कॉलरशिप्स रहेंगी, 3000 इसमें, सॉरी 3 लाख रुपए का इसमें जो है ट्यूशन फीस रहेगा, यानी एकेडमिक फ़ी रहेगी, और टोटल जो स्कॉलरशिप रहेगी वो है 5,000 स्कॉलरशिप। ठीक है, तो आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और इसमें जो है ये स्कॉलरशिप आपको मिल सकती हैं और आप अच्छे से अच्छे कॉलेज में पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो not exceeding 1 lakh, तो ये सारी डिटेल्स यहाँ पे दी गई है कि जो यहाँ पे मेंटेनेंस चार्जेस हैं वो आपके 1 लाख मैक्सिमम रहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे मिलेगा, जैसे मैंने पहले ही बताया आपको, जो स्कॉलरशिप का एकेडमिक फ़ीस जो होगी ये इंस्टीट्यूशन के अकाउंट में डायरेक्टली इनको मिल जाएगा, इंस्टीट्यूशन को इसके साथ आपको कोई जो है कुछ करना नहीं है। और जो बाकी चार्जेस हैं आपके, जैसे मेस हैं, हॉस्टल फीस हैं, वो सारी डिटेल्स, वो सारी जो चार्जेस हैं वो आपको अकाउंट में मिल जाएंगे। ठीक है, इसमें जनरल स्ट्रीम के लिए 1.25 थाउजेंड जो है 1,25,000 प्रोफेशनल्स के लिए हैं, और इंजीनियरिंग स्ट्रीम के लिए 30,000 रुपये, सॉरी जो प्रोफेशनल्स हैं जिसमें आपके इंजीनियरिंग स्ट्रीम के आते हैं या बाकी प्रोफेशनल डिग्रीज आती हैं, उसमें 1,25,000 रुपीज़ आपको मिल जाएगा और 30,000 जनरल स्ट्रीम वालों को मिल जाएगा, और मेडिकल स्ट्रीम के लिए भी 3 लाख रुपए मिल जाएंगे। ये मैंने आपको पहले ही जो है ऊपर शेयर किया है। मेंटेनेंस चार्जेस 1 लाख रुपए मिल जाएगा। सेकेंड ईयर से भी आपको बिल्कुल जब तक आपका कोर्स ख़त्म नहीं होता तब तक आपको स्कॉलरशिप मिलेगी। From the second year onwards maintenance charges 1 lakh जो है वो बेनिफिट बेस पे आपको मिल जाएगी, 10 मंथली बेसिस पे, that is 10,000 rupees आपको मंथली अकाउंट में आ जाएंगे। एलिजिबिलिटी क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, एलिजिबल कौन है? देखो, सबसे पहले तो डोमिसाइल होना पड़ेगा जम्मू एंड कश्मीर या लद्दाख का, 12th pass examination Jammu and Kashmir या CBSE board affiliated school जो लोकेटेड होंगे जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख में। ठीक है, जो स्कूल्स चाहे वो CBSE हो या JK board हो, उनकी जो लोकेशन है वो जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख में होनी चाहिए। फैमिली इनकम 8 लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, 8 लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Candidates who want to take a lateral have to pass diploma engineering for polytechnic। हाँ, जो लेटरल होगा, जो डिप्लोमा वगैरह है, उनका भी यहाँ पे जो है प्रोसेस, वो भी एडमिशन ले सकते हैं। Candidates are compulsorily required to apply online, तो इसका प्रोसेस जो है वो ऑनलाइन प्रोसेस है। ठीक है, AICTE web portal पे इसको अप्लाई करना है, वो भी मैं आपको शेयर करूँगा आपके साथ कैसे अप्लाई करना है। Admission under lateral category with subject to allocation of seats. So जो लेटरल कैटेगरी में एडमिशन लेंगे, जिनका डिप्लोमा या जिनका बाद में हो जाएगा, ठीक है, वेकेंट सीट्स, जैसी सीट्स अवेलेबल होंगी वैसे ही उनको जो है एडमिशन ये स्कॉलरशिप मिल जाएगी। मेरिट लिस्ट जो होगी वो प्रिपेयर होगी HSC यानी हायर सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन भी या लेटरल एंट्री स्टूडेंट्स की स्टूडेंट्स बेस पे। तो आपका जैसा स्कोर रह गया होगा उसी के अकॉर्डिंग आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी। अगर आपका स्कोर अच्छा है तो आपको स्कॉलरशिप डेफिनेटली मिल जाएगी। The same will be displayed on the AICTE portal. ये AICTE portal पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। एक्सक्लूजन कौन है, कौन इसमें अप्लाई नहीं कर सकते? तो कैंडिडेट्स अगर ओपन यूनिवर्सिटी से हैं या कोई ऑलरेडी किसी स्कॉलरशिप में या कोई मैनेजमेंट कोटा वाले हैं या कैंडिडेट्स परसुइंग डिप्लोमा कोर्सेज हैं, post graduate studies level in any discipline या इनकम 8 लाख से ज़्यादा हैं, तो ये बेसिकली इसमें एलिजिबल नहीं है। ठीक है, अब रिजर्वेशन कैटेगरी की आप यहाँ पे देखें, सबसे इम्पोर्टेंट के लिए 10% दिया गया है, सॉरी SC के लिए 8% है, ST के लिए 10% रिजर्वेशन रखी गई है। अब जो वीकर सेक्शंस हैं वो सोशल के लिए हैं, RBA के लिए 10% रखा गया है और जो लाइन ऑफ कंट्रोल के अराउंड है, एडजॉइनिंग एरियाज में, उनको 4% ये स्कॉलरशिप मिल जाएगी। और पहाड़ी स्पीकिंग के लिए भी 4% है और EWS category वालों के लिए 10% रिजर्वेशन रखी गई है। ठीक है, तो इंस्टीट्यूशंस कॉलेजेस पार्टिसिपेटिंग, तो आपको ये स्कॉलरशिप तभी मिलेगी जब आप उन कॉलेजेस में जो AICTE ने अप्रूव किए हुए हैं। ठीक है, तो आपको लिस्ट ऑफ कॉलेजेस पहले चेक करनी पड़ेगी AICTE के ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो उसके बाद उन्हीं कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है। All NAAC accredited, the general stream, Delhi University colleges, central universities, all NBA accredited up to the rank 300, government institutions, facility and other good institutions identified in advance, listed with the prior to approval of the chairman. अच्छा, admission BSc will be given in government nursing institutions. Hostel facility is to be relaxed for general stream courses or any other located in Delhi, Mumbai, Pune. So ये सब hostel facility भी आपको मिल जाएगी। Authorized to take final decision. Admission in IIT, NIT institutions. तो एस्पायरेंट्स आप बिल्कुल इनमें भी एडमिशन ले सकते हैं। Aspirants desire to take admission through जो इसमें है, आइजर में, NIT, IITs, IISc, central funded institutions, national importance will be considered. तो ये भी इनमें भी ये सारे इंस्टीट्यूशंस में अगर आप एडमिशन लेते हैं तो वो भी कंसिडर किया जाएगा। If the students participate online counselling, their JEE score जो है वो आपको शो करना होगा। ठीक है, तो ये सारी डिटेल्स इसमें जो है दी गई है। बेसिकली ये वीडियो आपकी मोटिवेशन के लिए है। अगर आप LLB, BA LLB में एडमिशन लेते वो क्वालिफाई अगर है तो आपको ये स्कॉलरशिप मिल जाएगी। ठीक है, ड्यूरेशन ऑफ the scholarship, जब तक आपका कोर्स है तब तक ये स्कॉलरशिप चलती रहेगी, लेकिन अगर कोई फेल होता है फर्स्ट ईयर में तो सेकेंड ईयर में उसको स्कॉलरशिप मिलेगी। दो बार से ज़्यादा दो बार या दो बार कंटिन्यूसली अगर फेल होता है तो उसको ये स्कॉलरशिप फिर नहीं मिलती है। ऑनलाइन एडमिशन जो प्रोसेस है, ठीक है, कैंडिडेट्स who have pass, जिन्होंने 10th, जैसे मैंने आपको बताया पहले ही कि जिन्होंने +2 या पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग या कोई डिप्लोमा किया है तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन, जो आपको 6th से आपको मिल जाएगा। अब डॉक्यूमेंट्स क्या क्या हैं, certificate, domicile certificate, certificate of class 10th और 12th examinations की होनी चाहिए, या पॉलिटेक्निक डिप्लोमा है तो ये होना चाहिए। इनकम सर्टिफिकेट बहुत कंपलसरी है, इम्पॉर्टेंट है, इसको आप बना के रख लें। स्टूडेंट्स कोटा सर्टिफिकेट है तो आपको उस रिजर्वेशन की सर्टिफिकेट भी होनी चाहिए, ठीक है। PWD से कोई अप्लाई कर रहा है तो PWD की सर्टिफिकेट होनी चाहिए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और चॉइस फिलिंग, देखो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी तो एप्लीकेंट जो आपके लेटर ऑन वेरीफाई हो गए, नियरेस्ट जो आपका फैसिलिटेशन सेंटर है वहाँ पे ये अप्लाई सॉरी जो है वेरीफाई होते हैं, ठीक है। जो नियरेस्ट आपकी डिस्ट्रिक्ट में ये सेंटर होगा, फैसिलिटेशन सेंटर PMSSS का, तो वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे और वहाँ पे आपको एक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो है रिपोर्ट लेनी होगी, जो आपको फिर ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड करनी है, ठीक है। एक बार आप इसका प्रोसेस रजिस्ट्रेशन शुरू करें, आपको सारी डिटेल्स जो है समझ में वहाँ से आएगी one by one. The details will be displayed on the, ठीक है। प्रोविजनल मेरिट लिस्ट उसके बाद होगी on the basis of class 10th या 12th diploma result पे, ठीक है। Allotment of the seats will be done through online counselling basis पे ही अलॉटमेंट ऑफ सीट्स होगा, ठीक है। Allotment of seats will be done through online counselling process subject to merit. तो मेरिट बेस पे जैसे मैंने पहले ही बताया, 12th या डिप्लोमा में जो जैसा आपका स्कोर है, अगर आप टॉप जो है इसमें फॉल करते हैं जम्मू एंड कश्मीर में या लद्दाख में, तो आपको डेफिनेटली स्कॉलरशिप मिल जाएगा, ठीक है। Disbursement steps to be taken after joining the institutions, आपको इमीडिएटली आप जब आप ज्वाइन करेंगे कोई भी इंस्टीट्यूशन, कोई भी कॉलेज, तो आपको ज्वाइनिंग रिपोर्ट जो है वो अपलोड करनी होगी SSS की वेबसाइट पे। ज्वाइनिंग रिपोर्ट फिर इंस्टीट्यूट जो है वो वेरीफाई करेगा, उसके बाद उसको वेरीफाई जो है आपकी स्कॉलरशिप जो है वो डिसबर्स हो जाएगी आपके अकाउंट में, ठीक है। उसका प्रोसेस शुरू हो जाएगा। Steps to be taken by the institute, ये इंस्टीट्यूट के लिए है, इसमें आपको ज़्यादा ये नहीं करना है। इंस्टीट्यूट सिर्फ आपकी जो है ज्वाइनिंग रिपोर्ट वेरीफाई करेगा।
इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है, ये कमेटी बिठाई जाएगी जो बेसिकली ये चीज़ें आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपको जो साथ रखनी है। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होना चाहिए, स्कैन सिग्नेचर होना चाहिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट होनी चाहिए, SSC marksheet, family income, bank details होनी चाहिए। तो ये डॉक्यूमेंट्स है जो आपके पास अभी अवेलेबल होने चाहिए, क्योंकि ये आपको पहली ही ज़रूरत है। 6 तारीख से इसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू होने वाला है, तो इसीलिए आपको ये आपके पास अवेलेबल होने चाहिए। तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स है? Passport, photograph, scan signature, domicile certificate, SSC marksheet, family income, bank details, ठीक है, आपका अपना बैंक अकाउंट होना चाहिए, आधार डिटेल्स और category certificate, person with disability certificate और कैंडिडेट्स are already availing होगी। ये जो आपको I think candidates who are already availing the benefits are not eligible to apply। अच्छा, वो एलिजिबल ही नहीं है अप्लाई जिनके पास ये स्कॉलरशिप ऑलरेडी है। Student is required to give preference to the courses, ठीक है, आपको कोर्स को प्रेफरेंस देनी होगी। ये आपको काउंसलिंग होगी तो उस टाइम पे आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो जनरल स्ट्रीम जो है इसमें BA, BCom, BSc ये सारे कोर्सेज होंगे। प्रोफेशनल में BE, BTech होगा, B pharmacy होगा। मेडिकल स्ट्रीम में BDS और MBBS और BAMS और अप्लाइड मेडिकल कोर्सेज इसमें रहेंगे। Bank details seeded with Aadhaar, तो आपने अगर आधार लिंक नहीं किया है तो वो भी आपको करना होगा। Upload a scan copy of Aadhaar card of the student, name of the account holder, name of the address, passbook। तो ये सारी डिटेल्स बेसिकली आपको यहाँ पे IFSC code के साथ जो है सबमिट करनी है। तो ये आपको PDF मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन कर लीजिए, मैथ्स एकेडमी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये 21 और 22 सेशन के लिए हैं, तो आप सब के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट है, गुड न्यूज़ है कि 21-22 सेशन के लिए एप्लीकेशंस ओपन हो जाएंगे 6 को। तो प्रोसेस क्या रहेगा वो मैं आपको उसी वीडियो में बताऊंगा। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा पहले ही। तो ये है ऑफिशियल वेबसाइट जहाँ पे ये आपको देखने को मिलेगा, आप इसको यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये कुछ इवेंट्स हैं, मैं आपको एक बार ये ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये इवेंट है, मैंने ऑलरेडी इसको ये 21 और 22 सेशन के लिए, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है, एडमिशन सेशन ईयर 21-22 के लिए। तो 6 से 15 तारीख तक इसमें applications open, online registrations open हो जाएंगे। उसके बाद ऑनलाइन वेरिफिकेशन ऑफ कैंडिडेट्स, ये भी आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा। ये बहुत सारी इंपॉर्टेंट डेट्स है जो आपको जो है आपको पता होनी चाहिए, तो ये भी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा ये लिस्ट।
तो ये थी हमारी आज की important video PMSSS scholarship scheme for 21-22 session के लिए रजिस्ट्रेशंस ओपन ऑलमोस्ट हो गए हैं। 2 दिन में आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस जो है इसका शुरू हो जाएगा। आप अभी से अपने डॉक्यूमेंट तैयार कीजिएगा। सो ये थे आज के important update. So thank you so much for watching, stay tune.